नमस्ते साथियों, आप सभी का एक बार पुनः आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, Rajasthan public service commission Ajmer के द्वारा और school lecturer विषय हिंदी के लिए आज पाठ्यक्रम जारी कर दिया गया है। हिंदी और अन्य विषयों के साथ साथ जो प्रथम प्रश्न पत्र है, जिसे हम सामान्य विज्ञान का सामान्य जो जानकारी का कह सकते हैं, वो भी जारी कर दिया गया है। प्रश्न पत्र में क्या रहेगा? उच्च माध्यमिक स्तर पे जो पहला खंड में संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय, मतलब शब्द निर्माण प्रक्रिया के चारों संसाधनों पर आपसे सवाल किए जाएंगे। उसके पश्चात पर्यायवाची शब्द है, विलोम शब्द है, समश्रुत भिन्नार्थक शब्द है, जिसे हम युग्म शब्द या <clears throat> श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द भी कहते हैं। उसके पश्चात अनेकार्थक शब्द और वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द, शब्द शुद्धिकरण और उसके बाद वाक्य शुद्धिकरण। अर्धशासकीय पत्र है, विज्ञप्ति है, परिपत्र है, निविदा है, ज्ञापन है और अधिसूचना है। इनसे संबंधित, इनसे, इनके संबोधन से संबंधित अथवा प्रेषक या प्रेषित और विषय से संबंधित प्रश्न इनसे पूछे जाएंगे। मुहावरे और लोकोक्तियाँ रहेंगे, अपठित गद्यांश और पद्यांश रहेंगे, जनसंचार के प्रमुख माध्यम, तत्संबंधी लेखन और पत्रकारिता से संबंधित चीज़ें भी शामिल रहेंगी। इसके लिए मैं आपको एक सलाह देना ज़रूर चाहूँगा कि कक्षा 11 और कक्षा 12 में अभिव्यक्ति और जनसंचार और अभिव्यक्ति के माध्यम नाम से किताब चल रही है, वो तो पढ़ें ही पढ़ें। इसके अलावा आप पूर्व पिछले सत्र में और संवाद सेतु नाम से एक पुस्तक और चलती थी, उसका अध्ययन एक बार कम से कम एक या दो बार आप उसे जरूर देखें। उसके बाद में है कहानी, कविता, वार्ता, रिपोर्ताज व डायरी लेखन से संबंधित जो परिभाषा और उनके तत्व इत्यादि हैं। वह खंड को फिर पांच अलग अलग भागों में बांटा है। शब्द शक्ति, तीनों अभिधा, लक्षण और व्यंजना। अलंकार में यमक, श्लेष, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, संदेह, भ्रांतिमान, भ्रांतिमान, दृष्टांत व उदाहरण। छंद में दोहा, चौपाई, रोड़ा, उलाला, गीतिका और हरि गीतिका। काव्य गुण तीन ही है, माधुर्य, ओज और प्रसाद। काव्य दोष नहीं है। और काव्य रस, रस का स्वरूप क्या है, रसावयव जैसे स्थायी भाव है, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव, ये चारों रस के अवयव होते हैं और विभिन्न रसों के लक्षण और उदाहरण, इनसे संबंधित सवाल पूछे जाएंगे। इसके अलावा स्नातक स्तर के मामले में ये चीज़ें कुछ शामिल की गई हैं, कुछ हटाई गई हैं। और खास बात क्या है, कक्षा 9 से 12 तक की जो पाठ्य पुस्तकें थीं वो सारी की सारी हमारे syllabus से हटा दी गई हैं। देखते हैं हिंदी साहित्य का इतिहास, इसमें इतिहास लेखन की परंपरा, प्रमुख इतिहास ग्रंथ और इतिहास लेखक कौन कौन से गारसदतासी से लेकर आगे तक, और भारतीय साहित्य हिंदी साहित्य का आरंभ, काल विभाजन और नामकरण। आदिकाल में रचनाओं की प्रामाणिकता, प्रवृत्तियाँ, प्रमुख रचनाकार और रचनाकारों का परिचय, रचनाओं का परिचय, जिनमें दो आदमी सबसे महत्वपूर्ण है, चंदवरदाई और नरपतिलाल। भक्ति काल में सामान्य परिचय होगा, भक्ति का उद्भव, विकास और दार्शनिक पृष्ठभूमि, जिनमें हजारी प्रसाद द्विवेदी और रामचंद्र शुक्ल के जो महत्वपूर्ण कथन है वो शामिल होंगे। संत काव्य में विशेष <clears throat> विशेषताएँ संत काव्य की, प्रमुख कवि और रचनाएँ, जिनमें कवियों में दादू और कबीर पर बल रहेगा। सूफी काव्य में प्रमुख विशेषताएँ, प्रमुख रचनाएँ, कवि और जायसी और मंझन सबसे महत्वपूर्ण रहेंगे। राम भक्ति काव्य की विशेषताएँ, उसके प्रमुख कवि और प्रमुख रचनाएँ और तुलसीदास पर विशेष बल दिया गया है। कृष्ण भक्ति काव्य की विशेषताएँ, कृष्ण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि और कृष्ण भक्ति को लेकर लिखी गई प्रमुख रचनाएँ और सूरदास, मीरा और नंददास, ये तीन महत्वपूर्ण कवि रहेंगे। रीतिकाल में कि रीतिकाल से तात्पर्य क्या है, रीतिबद्ध, रीति सिद्ध और रीति मुक्ति, ये तीन परंपराएँ ही रीतिकाल की मानी जाती हैं। और तत्कालीन काव्य की सामान्य प्रवृत्तियाँ, विशेषताएँ, प्रमुख रचना और रचनाओं का परिचय, रचनाकार और रचनाओं का परिचय, जिनमें देवभूषण, बिहारी और घनानंद, यहाँ पर विद्यापति का नाम इस बार शामिल नहीं किया गया है। आधुनिक काल में क्या रहेगा, पूर्व पीठिका, तत्कालीन परिस्थितियाँ क्या बनी, कैसे बनी, जैसे आज़ादी का आंदोलन चल रहा था, वो सारी चीज़ें। हिंदी खड़ी बोली गद्य का उद्भव, नवजागरण, भारतेंदु और समकालीन साहित्यकार, गद्य की प्रमुख विधाओं का उद्भव और विविध गद्य विधाओं का विकास अगला पॉइंट है। उनमें नाटक, एकांकी, निबंध, कहानी, उपन्यास, आत्मकथा, जीवनी, संस्मरण, रेखाचित्र व रिपोर्ताज। इनके प्रमुख रचनाकार और उनकी रचनाओं का परिचय। मतलब आप सबसे पहले सब एक चीज़ ये ध्यान रखें कि ये जो चीज़ें दी गई हैं उनके कम से कम प्रथम जो व्यक्ति थे उनको ज़रूर याद रखें कि प्रथम रिपोर्ताज लेखक किसे माना जाता है, संस्मरण लेखक किसे माना जाता है, एकांकी लेखक किसे माना जाता है इत्यादि। काव्य का विकास, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, समकालीन कविता, प्रमुख रचना और उनकी और रचनाओं, रचनाकार और उनकी रचनाओं का परिचय भी। अब देखते हैं स्नातकोत्तर स्तर का जो पाठ्यक्रम है वह काव्य के हेतु, काव्य हेतु, काव्य लक्षण और काव्य प्रयोजन, तीन चीजें, रस निष्पत्ति, साधारणीकरण, ध्वनि सिद्धांत, वक्रोक्ति सिद्धांत, अरस्तु का अनुकरण, लोंजाइनस का उदात्तवाद व मनोविश्लेषणवाद सिद्धांत। रचनाएँ प्रमुख शामिल की गई हैं, जो ये चार रचनाएँ तो महत्वपूर्ण।
कबीर ग्रंथावली श्याम सुंदर दास के द्वारा गुरुदेव को अंग और प्रारंभिक पाँच पद इसमें शामिल हैं। रामचरितमानस का के बालकांड को शामिल किया गया है। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती में भी यही बालकांड रखा गया है। बिहारी रत्नाकर जो जगन्नाथ दास रत्नाकर के द्वारा संपादित है, इसके प्रारंभिक 25 दोहे रखे गए हैं और सेकंड ग्रेड या वरिष्ठ अध्यापक के लिए मात्र 20 दोहे शामिल किए गए थे। साकेत मैथिली शरण गुप्त की इसका नौवां सर्ग शामिल किया गया है। निबंध कौन कौन से हैं? चिंतामणि से कविता क्या है, सीरीज के फूल, कल्पलता, हजारी प्रसाद द्विवेदी। मतलब दो निबंध हमें, दो निबंधों का अध्ययन हमें करना है, एक तो कविता क्या है और दूसरा सीरीज के फूल। कहानियाँ तीन है, कफन, पुरस्कार और यही सच है। तीनों बड़ी उम्दा किस्म की कहानियाँ, बेहतरीन आप कह सकते हैं इन्हें। हिंदी का, हिंदी भाषा से संबंधित उद्भव और विकास, बोलियाँ और उपबोलियाँ, राजभाषा और देवनागरी लिपि। उसके बाद पार्ट फोर में क्या रहेगा, इसे दो अलग अलग खंडों में विभाजित किया गया है। पहला, इसमें शैक्षिक मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, शिक्षण अधिगम सामग्री, कंप्यूटर व सूचना तकनीकी का शिक्षण अधिगम में उपयोग। शैक्षिक मनोविज्ञान, इसमें शैक्षिक मनोविज्ञान की अवधारणा, क्षेत्र व कार्य, किशोर अधिगमकर्ता की शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक, संवेगात्मक, नैतिक विकास, विकासात्मक विशेषताएँ तथा शिक्षण अधिगम के लिए इसके निहितार्थ। फिर है अधिगम के व्यवहारवादी, संज्ञानात्मक, निर्मितिवाद व सिद्धांत तथा उच्च माध्यमिक स्तर के विद्यार्थियों के लिए इसके निहितार्थ क्या हैं। फिर है मानसिक स्वास्थ्य व समायोजन की अवधारणा और समायोजन की युक्तियाँ, संवेगात्मक बुद्धिमत्ता व शिक्षण अधिगम में इसके निहितार्थ। सेकंड नंबर पे शिक्षा शास्त्र व शिक्षण अधिगम सामग्री, किशोर अधिगम करता हेतु अनुदेशनात्मक व्यूह रचनाएँ, संप्रेषण कौशल और उसका उपयोग, शिक्षण प्रतिमान मतलब टीचिंग मॉडल्स, अग्रिम व्यवस्थापक संप्रत्यय संप्राप्ति, सूचना प्रक्रिया, परीक्षा प्रशिक्षण इत्यादि। शिक्षण के दौरान अधिगम सामग्री तैयार करना और उसका उपयोग करना और सहकारी अधिगम। और शिक्षण सामग्री शिक्षण अधिगम में कंप्यूटर और तकनीक सूचना तकनीकी का उपयोग। इसमें आईसीटी, हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर की अवधारणा, प्रणाली उपागम, सिस्टम मैनेजमेंट और कंप्यूटर सहाय अधिगम, कंप्यूटर सहाय अनुदेशन, ये चीज़ें इसमें शामिल की गई हैं। अब महत्वपूर्ण जो इंस्ट्रक्शन है समरी के तौर पर वो देखते हैं।
कि question paper will carry maximum 300 marks, कि अधिकतम 300 अंक का यह प्रश्न पत्र होगा, नंबर एक बात। नंबर दो बात क्या है कि duration of question paper will be three hours. कुल मिलाकर तीन घंटे आपको इस प्रश्न पत्र को हल करने के लिए दिए जाएँगे, जो कि बहुत ज़्यादा समय है और ज़्यादा समय होने की वजह से हमें माइनस मार्किंग करवा लेते हैं। कई बार दोबारा पढ़ने के चक्कर में फिर टप्पे तुक्के वो लगाने लग जाते हैं। तीसरा है the question paper will carry one fifty questions of multiple choices, मतलब बहुविकल्पात्मक एबीसी वाले कुल मिलाकर 150 प्रश्न हमसे किए जाएँगे। मतलब समझ सकते हैं कि एक प्रश्न दो अंक का होगा। Negative marking shall be applicable in the evaluation of answers. For every wrong answers answer one third of the marks prescribed for that particular question shall be deducted. मतलब एक क्वेश्चन गलत करने पर उसका एक तिहाई, उस प्रश्न का अंक भार जो है उसका एक तिहाई अंक कम कर दिया जाएगा। मतलब तीन क्वेश्चन गलत करने का अर्थ है आपने एक सही प्रश्न भी गलत कर दिया। फिफ्थ नंबर का देखते हैं कि knowledge of subject concord senior secondary level, knowledge of subject concord graduation level और knowledge of subject concord post graduation level, education psychology, pedagogy, teaching learning material, use of computers and information technology in teaching learning. तो दोस्तों ये आपका हिंदी विषय का school lecturer के लिए जारी किया गया पाठ्यक्रम था। निसंदेह मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। यहाँ पर हिंदी विषय से संबंधित बहुत सारी सामग्री मैं बताऊँ तो 622 वीडियोज़ पूर्व में जारी किए जा चुके हैं। तो अब आगे आप जैसा उचित समझे वैसा करें। हाँ, हमारी तरफ से शुभकामनाएं आपको सादर प्रेषित रहेंगी। चलिए, शब्बा खैर, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।